हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं anujkumar singh बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Shiksha Dham में। आज एक और नई वीडियो के लिए, वीडियो के साथ। ये वीडियो जो है मैं पहले बता देता हूं ताकि बच्चे बाद में परेशान ना हो। ये सेमेस्टर 5 b.com program के लिए है, financial management जिन बच्चों ने चूज़ किया है। तो सेमेस्टर 5 में financial management में आपके टोटल 5 यूनिट हैं। हम कुछ इस हिसाब से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, कुछ इस हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाने के लिए आए हैं, करने के लिए आए हैं, जो कि हमारा 15 डेज के अंदर पूरा सिलेबस खत्म हो जाए। और यकीन मानिए इस पॉइंट से चलेंगे तो 15 डेज में आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, ज़्यादा समय बचा नहीं है, आपकी डेट शीट भी आ चुकी है। तो सर स्टडी प्लान है ये, और स्टडी है तो हम सारा कवर भी करेंगे और 15 दिन में पूरा खत्म भी करेंगे। बस आपको मेरे स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग चलना होगा। सर यहाँ पे खूब सारे चैप्टर हैं। हमारी सबसे बड़ी गलती हो जाती है, इवन दो मैं भी आपके एज में पढ़ता था जब, तो मेरे से भी गलती हो जाती थी, हम कोई भी चैप्टर उठा लेते थे और वो चैप्टर हमें समझ में नहीं आता था, जिसकी वजह से हमारा पूरा वो सब्जेक्ट ही ख़राब हो जाता था एक तरीके से। जैसे मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स में आप सभी ने अगर पढ़ा हो तो मान लो कुछ मुश्किल सा चैप्टर इंटीग्रेशन या डेरिवेटिव उठा लिया तो आप पजल हो जाओगे। तो इसके अंदर हमें क्या देखना है, तो सबसे नंबर 1 पे मैं डेट वगैरह सबसे पहले आपको ये वाला करना है, नंबर 1 पे यूनिट ये वाला खत्म करना है, नंबर 1 पे ये खत्म करना है। ये इसलिए खत्म करना है कि ये वाले यूनिट करने से सभी यूनिट आपस में एक तरीके से, मैं इसको मदर ऑफ यूनिट मानता हूं कि ये पूरे यूनिट को एक दूसरे से जोड़ लेता है, कहीं ना कहीं लिंकअप ले लेता है, छोटे छोटे छोटे। सर अब ये भी मैं बताता जाऊंगा आपको कि किसमें कितना समय आपको लगाना चाहिए, ऐसा नहीं कि मैंने बता तो दिया आप बहुत टाइम लगा रहे हो। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में 2 दिन, लीवरेज में आप मुश्किल से मान लो 2 दिन, मुश्किल से, इसमें 1 दिन और इसमें 2 दिन, यानी सर ये यूनिट खत्म हो सकता है हमारा 2 4 5 और 2 7 दिन में, सॉरी 2 4 6 7 दिन में, 7 डेज के अंदर। सर ये यूनिट 7 डेज के अंदर थोड़ा मैंने स्लो लिया है। सर कितने कितने घंटे पढ़ेंगे जो ये यूनिट खत्म हो जाएगा? सर ये यूनिट जो पढ़ने वाले हैं हम मुश्किल से डेली के टू, आ, टू से three hour, two to three hours. Sir YouTube पे तो मैंने पूरी पूरे लेक्चर्स डाले, पूरा डिटेल डाला है। जो बच्चे एप्लीकेशन पे हैं, एप्लीकेशन पे मैंने क्या करा है, कैसे पढ़ना है, जो बच्चे फास्ट ट्रैक में एनरोल हैं चाहे नॉर्मल में हैं, उनके लिए मैंने एक प्रोविज़न लिया है कि सारे इंपॉर्टेंट का जो बच्चे अभी एनरोल हो रहे हैं स्टार बना दूंगा मैं एप्लीकेशन वाले वीडियो पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं। और जो यूट्यूब पे हैं वो तो मैंने सारा ही अपलोड किया, उसमें कोई कमी नहीं है कंटेंट में, कहीं बच्चा सोचे कि ये अलग है वो अलग है। तो जो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यूट्यूब पे आ, स्टार लगाना पॉसिबल तो है, लेकिन फिर बच्चे उसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन रेज कर देते हैं जिनको पूरा पढ़ना है, सर हमें क्यों लगाया। तो ये पॉइंट्स हमारे हैं इसके अंदर 7 दिन का। सर इसके बाद कौन सा चैप्टर उठाएंगे इसके बाद? और सर ये 15 नंबर का है। सर इसके बाद ये उठाइए 15 नंबर का, कितने दिन में खत्म कर देंगे सर? 3 दिन।
खत्म सर तीन दिन में। नंबर दो इसको देना है, नंबर दो इसको देना है। बड़ा सिंपल चैप्टर है। तो हालाँकि मैं बोलूँगा यूट्यूब पे अभी मैंने डाला नहीं है, बस अभी capital budgeting के बाद डल जाएगा बहुत इजीली। एप्लीकेशन पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका सारा खत्म हो गया, तो मैं एप्लीकेशन की बात नहीं कर रहा। आप जब भी स्ट्रेटेजी प्लान लेंगे तो यूट्यूब वाले बच्चे देख रहे हैं तो सर इसको आप नंबर तीन पे रख सकते हो और नंबर दो पे इसको रख सकते हो, जैसे जैसे वीडियो है उसके। बाकी मैं जब कभी भी आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी तो पहले इसको करना है फिर इसको करना है। तीन दिन में खत्म हो जाएगा सर ये। पंद्रह नंबर का फिक्स क्वेश्चन आना ही आना है इसमें से। इसके बाद सर हमारा तीसरे नंबर पे इसको दिया, आप सफलिंग कर लेना, तीसरा यूनिट तो मैं डाल चुका हूं। सर कितने दिन? एक दिन, एक दिन, एक दिन, और इसमें मान के चलो आप दो दिन, तो तीन और दो पांच दिन, तो पांच तीन आठ और आठ सात कितने हो गए हमारे पंद्रह। मैंने कहा पंद्रह दिन में खत्म करना, और ये मैं लेके चल रहा हूं sir maximum days, maximum days, इसके अंदर मैंने काफी दिन लिए हैं। अब बच जाता है हमारा दो चैप्टर। अब हालाँकि हमारा एग्जाम जो है पंद्रह दिन से ज्यादा है, लेकिन मैं पंद्रह दिन के हिसाब से लेके चलूं, ऐसा नहीं बोलूँगा इसे आधे दिन में कर लो, नहीं होगा जी। तो आप इसके बाद जैसे ये खत्म होगा ना, इसके बाद आप इसमें वन डे में कर सकते हैं। सर पहला पार्ट जो है ना ये थ्योरी का पार्ट है, तो सर याद करना है। दूसरा आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी, वही जो बिजनेस स्टैट्स में आप करके आए हैं, मैथ्स स्टैट्स में आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी के नाम से नहीं था, वहां पे शायद था फाइनेंस कुछ करके था, फाइनेंस कॉस्ट, जिसमें कि सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट निकालते हैं, तो वो वाला पार्ट यहाँ आ जाता है। तो ध्यान दीजिए, ये मैंने सात दिन बताया, आप पांच दिन में भी बड़े आराम से खत्म कर सकते हैं। ये एक दिन के अंदर किया जा सकता है, ये तीन दिन में मैक्सिमम ले रहा हूँ, सारे क्वेश्चन करेंगे तो हंड्रेड परसेंट के हिसाब से। तो अगर आप सिर्फ पास होने वाली बात कर रहे हैं तब तो भैया हो गए पास। आपको पांच ही क्वेश्चन कर, पांच में से पांच, पांच में से देखो चार क्वेश्चन डन हो चुका है। इसके अंदर बाकी रिमेनिंग टाइम ले लो सर, रिमेनिंग यूट्यूब पे ऊपर मैं वीडियो डाल रहा हूं, धीरे धीरे डाल रहा हूं, आप देखते जाइए और इसको रिमेनिंग टाइम, टाइम ले लो। तो ये हमारा है पूरा प्लान। मैं अगेन समझा दूं आपको, रिमेनिंग टाइम यानी आपका पंद्रह से बीस दिन, फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज में मान लेता हूं, क्योंकि ऑलमोस्ट है आपके पास टाइम है अभी बीस दिन तो है। दो से तीन घंटे का वक्त दीजिए, बिलीव करिए एग्जाम के अंदर आपको भागना नहीं पड़ेगा, एग्जाम के अंदर सिंपल हो जाएगा। पहले से सारी वीडियो मैं यूट्यूब पे डाल चुका हूं, सारी डिटेल वीडियो डाल रहा हूं। मेरे एप्लीकेशन और यूट्यूब में नथिंग, कुछ फर्क नहीं है। बस ये है कि भैया यूट्यूब के अंदर मैं डिटेल में डालता हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे देखते हैं, सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे भी पढ़ रहे होते हैं, उनके भी हेल्प के लिए।
एप्लीकेशन पे मैंने क्या किया है, जो बच्चे एप्लीकेशन पे हैं तो हर बार, पिछली बार भी मैंने बोला था कि मैंने वीडियो पे स्टार बनाने स्टार्ट कर दिए कि भैया जो चाहता है कि सिर्फ हम एग्जाम में पास होने के लिए पढ़ रहे हैं, वो एप्लीकेशन के कंटेंट पे मैंने लगा दिया है। वो अगर कोर्स लेते हैं, कैसे लेना है नहीं लेना है, उनके लिए मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोर्स लीजिए, यूट्यूब से अगर शुरू से पढ़ रहे हैं तो no need to buy course, आप वहां से पूरा कर सकते हैं। हाँ, जो बच्चे अभी अभी एकदम रिसेंटली देखते हैं, यार पाँच दिन बचे छः दिन बचे कुछ तो करें, कम वीडियो करना है, तो उनका एक ही आ, है कि भैया एप्लीकेशन पे आना पड़ेगा और फिर उससे जल्दी कर सकते हो। बाकी यूट्यूब पे आपकी कैपेसिटी, आपकी कैपेसिटी मैं नहीं जानता, कुछ बच्चे दिन में दस घंटे भी पढ़ सकते हैं, तो पता चला भैया चार दिन में सिलेबस खत्म कर लिया उसने, ये भी पॉसिबिलिटी है। तो सर एप्लीकेशन पे स्टार वाले वीडियो बना दिए, कौन सा मिलेगा? यूट्यूब का एक नॉमिनल सा कॉस्ट रहेगा सर। नॉमिनल कॉस्ट के लिए मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन डाल, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, कस्टमर केयर पे इनसे कांटेक्ट करिए और इनसे बस बोलिएगा हम यूट्यूब से आए हैं, तो आपको ये सारे डिटेल में बता देंगे। तो बहुत एक नॉमिनल सा प्राइस है, नॉमिनल सा प्राइस मान लो आप पाँच छः सौ रुपये का प्राइस मैंने रखा है, जो ज़्यादा प्राइस नहीं है उसके अकॉर्डिंग सारा रहेगा ये, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा पार्ट आपका यूट्यूब पे मैंने अपलोड कर दूंगा मैं इस वीडियो को भी। तो जो भी है दस पंद्रह बीस दिन जो भी बचे हैं अच्छे से पढ़िए, सारे टॉपिक्स को बड़े अच्छे से कवर करिए। जैसे आपका कवर अप हो जाएगा, सारा सिलेबस खत्म हो जाएगा, फिर टेन ईयर प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करने का मैं बता भी देता हूँ, मेरे पास एक दूसरे राइटर मतलब टेन ईयर तो है, और टेन ईयर स्पेशली जिस पे मेरी फोटो लगी है उस टेन ईयर को लीजिए, अपडेटेड है, शिवदास का टेन ईयर है। तो आपके टेन ईयर को ना दो तीन पार्ट में बांटा जाता है, एक बांटा जाता है मैं बता देता हूँ इस तरीके से, अगर आपको विजुअल हो तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के नाम से, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में हर चैप्टर का, जैसे आपने इसके मेरे वीडियोस देखे, video cost of capital, cost of capital के सारे क्वेश्चन आप फटाफट से कर लीजिए देख के प्रैक्टिस करके। तो सर टेन ईयर कौन सा लेना है? सर टेन ईयर शिवदास का है, शिवदास का लीजिए जिसपे मेरी इमेज बनी होगी, क्योंकि सारे के सारे कंटेंट राइटिंग जितने भी सॉल्यूशन उसमें मैंने अपडेट किए हैं। तो आप जब भी लें टेन ईयर तो फोटो देख लें, और फिर या फिर ऑर्डर करना है जिन बच्चों के, उसके लिए मैं नंबर भी लिख देता हूँ, जो वहाँ के सेल्स मैनेजर पर्सन है, सेल्स मैनेजर पर्सन है, क्या नाम है सर उसका, ग्रीश। मैंने हर वीडियो में डालता हूँ, फिर भी नए बच्चे देखते हैं उनके लिए मुझे डालना चाहिए ये। सैंतालीस छः तीन जीरो दो चार छः आठ दस, ठीक है सर ये नंबर है। और जिनको लिंक में भी मैं सारी चीज़ें डाल दूंगा, तो होपफुली आपको हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। तो हम आगे मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाकी सारे सब्जेक्ट्स के इसके फ्लो चार्ट मैं सारी तैयारी कर चुका हूं लगभग, अब बहुत जल्दी क्विक रिवीजन वीडियोस भी आने वाली हैं सभी चैप्टर का। तो मिलते हैं सर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.